Hello Dosto, स्वागत है आपका हमारी इस नई वीडियो में। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल APPRENTICESHIP GUIDE, जिसमें है ऑल अबाउट APPRENTICESHIP training.
दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे सेल के द्वारा निकाली गई परमानेंट रिक्रूटमेंट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, स्टील अथॉरिटी इंडिया लिमिटेड की ओर से ACTT NAC यानी attendant cum technician trainee NAC के पदों के लिए परमानेंट रिक्रूटमेंट निकली है। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको इंट्रोड्यूस करा दूं सेल से। तो सेल है वो सेल जो इंडिया लिमिटेड है महारत्न कंपनी है जो कि सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज है, जो कि इंडिया में सबसे बड़ा जो स्टील का उत्पादन करने वाला एक यूनिट है। इसके द्वारा जिन कैंडिडेट्स के पास में अप्रेंटिसशिप की योग्यता है और टेंथ की योग्यता है, उन कैंडिडेट्स के लिए अटेंडेंट कम टेक्नीशियन के पदों की परमानेंट रिक्रूटमेंट निकली है, जिसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म वो पच्चीस ग्यारह दो हज़ार तेईस तक इसकी Official website के माध्यम से भरा जाएगा। दोस्तों सबसे पहले तो अपन चलेंगे इसके नोटिफिकेशन पे और जानेंगे कि नोटिफिकेशन में क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है, इसके सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगी, एप्लीकेशन फी क्या रहेगी। दोस्तों apprentice training और टेक्निकल सरकारी जॉब्स की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन पर क्लिक कर नोटिफिकेशन ऑन कर ले, ताकि सारी अपडेट आपको वीडियो के माध्यम से समय समय पे मिलते रहे। इसके साथ ही दोस्तों आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। दोस्तों हम आ गए हैं सेल के Official website पे, यहीं पे आपको देखने को मिल जाएगा Bokaro steel steel plant ACTT recruitment 2023। तो आपको इसी के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो इसका जो नोटिफिकेशन है वो डाउनलोड हो जाएगा। सबसे पहले तो नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है, उसको केयरफुली रीड करना है। इसकी जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स है वो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको दे दूंगा और इसका लिंक है वो भी मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, जहां से आप इसको चेकआउट कर सकते हो। दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हो, steel authority of India limited limited Bokaro steel plant Jharkhand की ओर से निकाला गया नोटिफिकेशन है। नोटिफिकेशन रिलीज डेट है वो सत्ताईस दस दो हज़ार तेईस रखी गई। यहाँ पे आप देख सकते हो, SAIL Bokaro steel plant invites online application from energetic, result oriented, promising and talented youth for Bokaro steel plant for the following post. यानी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म मांगे गए वो स्टील प्लांट बोकारो के लिए मांगे गए। सबसे पहले जो पोस्ट का नाम है वो attendant cum technician training grade S one यानी एस वन ग्रेड में आपको अपॉइंट किया जाएगा। इसमें वैकेंसीज की बात करें तो पिचासी वैकेंसीज निकाली गई है। अनरिजर्व की पैंतीस है, एस सी की दस है, एस टी की बाईस है, ओबीसी की दस है, ई डब्ल्यू एस की आठ है। इसी प्रकार से जो फिजिकल हैंडीकेप पर्सन है उनकी यहाँ पे आप देख सकते हो अलग अलग पोस्ट हुए एक तीन एक एक नौ एक एक और जो एक सर्विस मैन है उनकी बारह पोस्ट है वो इसमें इंक्लूड की गई है। उसके बाद में नीचे अपन चलेंगे तो एज, क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस की बात करें तो पोस्ट का नाम तो आपको पता ही है, ACTT NAC। Upper age limit की बात करें एक मार्च दो हज़ार तेईस को तो अट्ठाईस वर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। योग्यता है तो कैंडिडेट को पास matriculation and completion of apprentice training of minimum one year duration in designated trade from an integrated steel plant and national apprenticeship certificate NAC issued by the National Council for Vocational Training. यानी कैंडिडेट के पास दसवीं की योग्यता होने के साथ साथ कैंडिडेट के पास में एक साल की डेजिग्नेटेड ट्रेड में अप्रेंटिसशिप होनी जरूरी है, वो भी इंटीग्रेटेड स्टील प्लांट, यानी ऐसा ऐसा प्लांट जहाँ पे स्टील से संबंधित काम होता है, स्टील बनाने का काम होता है, उसको मेल्टिंग का काम हो, तो ऐसी कोई संस्था जिसमें कैंडिडेट के पास इंटीग्रेटेड स्टील स्टील प्लांट का में अप्रेंटिसशिप करेंगे, जिनके पास एन ए सी का सर्टिफिकेट है वो इसमें एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिलअप कर सकते हैं। आप यहाँ पे डेफिनेशन दी है कि स्टील प्लांट क्या क्या है, तो इसमें आप देख सकते हो producing finishing steel to national and international specific to production should be through blast furnace steel melting shop and rolling mills. अब यहाँ पे S C S T candidate को पाँच साल की, ओबीसी को तीन साल की छूट दी गई। इसी प्रकार से फिजिकली हैंडीकैप पर्सन और जो एक सर्विसमैन पर्सन है उनको भी छूट दी गई है। मेडिकली स्टैंडर्ड की बात करें तो कैंडिडेट है वो मेडिकली और मेंटली एकदम हेल्दी और फिट होना जरूरी है। फिजिकली स्टैंडर्ड है तो कैंडिडेट की हाइट है वो एक सौ पचपन सेंटीमीटर होनी जरूरी है, फीमेल की एक सौ तैंतालीस सेंटीमीटर। वेट है वो पैंतालीस के जी से कम नहीं होना चाहिए, फीमेल का पैंतीस के जी से कम नहीं होना चाहिए। चेस्ट मेजरमेंट की बात करें तो मेल का पिचहत्तर सेंटीमीटर और उन्यासी सेंटीमीटर एक्सपेंशन के साथ होना जरूरी है, फीमेल है वो सत्तर सेंटीमीटर और तिहत्तर सेंटीमीटर एक्सपेंशन के साथ होना जरूरी है। इसी प्रकार से जो विजुअल स्टैंडर्ड है वो भी यहाँ पे दिया, उसके पैरामीटर्स आप देख सकते हो, distance vision, near vision, colour vision और बिनोकुलर विजन जरूरी है।
ट्रेनिंग और प्रोबेशन की बात करें तो कैंडिडेट को शुरू में दो साल की ट्रेनिंग पर रखा जाएगा, जिसमें एक साल का प्रोबेशन शामिल किया जाएगा।
प्रोबेशन कंप्लीट हो जाएगा सक्सेसफुली, उसके बाद कैंडिडेट है उनको जो बेसिक जो पे स्केल है उसमें जो बेसिक पे है उसमें रेगुलर कर दिया जाएगा। अब सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो सबसे पहले कैंडिडेट का है ना सीबीटी एग्जाम होगा, उसके लिए एडमिट कार्ड इसकी Official website पे जारी किए जाएंगे। कैंडिडेट सीबीटी एग्जाम है वो क्वालिफाई कर लेगा, उसके बाद में स्किल टेस्ट और ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा, जिसकी जानकारी भी आपको इसकी Official website के माध्यम से मिलेगी। जो सौ परसेंट वेटेज है वो सीबीटी एग्जाम का ही होगा, जो स्किल टेस्ट और ट्रेड टेस्ट वो ओनली क्वालिफाइंग नेचर का होगा। जिन कैंडिडेट को प्रोविजनल तौर पे सिलेक्ट किया जाएगा जो सीबीटी एग्जाम है उसके लिए जो मिनिमम क्वालिफिकेशन से है तो वो पचास परसेंट मार्क्स प्राप्त करने ज़रूरी है अनरिजर्व और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स को, और S C S T O B C non creamy layer और फिजिकली हैंडीकैप के पर्सन को मिनिमम चालीस परसेंट मार्क्स प्राप्त करने ज़रूरी है, तभी वो क्वालिफाइंग मान जाए। स्किल टेस्ट है तो जो सीबीटी एग्जाम क्लियर करेगा उन्हें स्किल टेस्ट के लिए बनाया जाएगा। जो रेशियो रहेगा स्किल टेस्ट में कैंडिडेट का एक अनुपात तीन का रेशियो रहेगा, जिसकी जानकारी आपको लगातार इसकी Official website के माध्यम से मिलती रहेगी। यहाँ पे दी हुई है any official information, computer based examination, skill test related will be provided on our official website W W sail dot co dot in या H T P dot W W dot sail career dot com only के ऊपर। अब एमोलमेंट और अदर बेनिफिट्स की बात करें तो कैंडिडेट की जो पे स्केल होगी वो एस वन होगी, इसमें पे स्केल हो पच्चीस हज़ार सत्तर, तीन परसेंट ईयरली इंक्रीमेंट पैंतीस हज़ार सत्तर। इसके साथ ही कैंडिडेट है उनको जितने भी सुविधाएं दी जाएगी रेगुलर करने के बाद वो सारी सुविधाएं मिलेगी, जिसमें आपके H R A, house rent वगैरह, ग्रेजुटी, प्रोविडेंट फंड, सारी मेडिकल फैसिलिटी वाली इंक्लूड है। अब जो दो साल का ट्रेनिंग पीरियड है उसमें कैंडिडेट को क्या मिलेगा, तो कैंडिडेट को पहले साल बारह हज़ार नौ सौ रुपये मिलेंगे और सेकेंड ईयर है वो पंद्रह हज़ार रुपये दिए जाएंगे। अब एप्लीकेशन फ़ी और प्रोसेसिंग फ़ी की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो general E W S O B C candidate के लिए तीन सौ रुपये फ़ी रखी गई है और जो अदर कैंडिडेट हैं, अदर कैटेगरी के कैंडिडेट, उनको लिए सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी रखी गई। अब how to apply है तो सबसे पहले कैंडिडेट है वो उसको नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है, सारे नॉर्म्स है वो चेक करने, उसके बाद कैंडिडेट है उसके Official website के माध्यम से कैंडिडेट है वो एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर सकता है। कैंडिडेट के पास क्या क्या डॉक्यूमेंट होने जरूरी है, तो वैलिड ईमेल आईडी होनी जरूरी है रजिस्ट्रेशन करने के लिए। कैंडिडेट के पास वैलिड मोबाइल नंबर होने जरूरी है क्योंकि सारी कम्युनिकेशन है वो इस आईडी और मोबाइल के माध्यम से ही किए जाएंगे। फैसिलिटी, इंटरनेट की फैसिलिटी होनी चाहिए, रिसेंट पासपोर्ट साइज के फोटोग्राफ्स होने जरूरी है, स्कैन सिग्नेचर होने जरूरी है, नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट है जो इंटीग्रेटेड स्टील प्लांट से आपने किया हुआ है उसका प्रूफ होना ज़रूरी है। और ऑनलाइन जो पेमेंट है जिसमें नेट बैंकिंग, क्रेडिट कार्ड और एटीएम कम डेबिट कार्ड होना ज़रूरी है ताकि आप पेमेंट कर सको। ऑल इंडिया के कैंडिडेट है इसमें अपना एप्लीकेशन फॉर्म वो फिलअप कर सकते हैं। डाउनलोडिंग एडमिट कार्ड है तो जो इस कैंडिडेट है वो Official website से डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी जो सारी जानकारी है, इंटीमेशन, वो आपको ईमेल और एसएमएस के थ्रू भी दिया जाएगा। अब कंडक्ट ऑफ एग्जामिनेशन तो सीबीटी एग्जाम में क्या क्या होगा तो उसके लिए आपको बता दूं। सबसे पहले अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग का जो पेपर है वो नब्बे मिनट का होगा, जिसमें general knowledge, logical reasoning, quantitative aptitude होगा। अब इसमें ऑल क्वेश्चन है वो हिंदी और इंग्लिश में प्रिंट होंगे। ऑल क्वेश्चन है वो समान अंक के होंगे। इसमें कैंडिडेट को जो नेगेटिव मार्किंग वो देखने को मिलेगी वन फोर्थ। और जो कट ऑफ है वो दो स्टेज में होगी, on score in individual test और टोटल स्कोर। उसके बाद जनरल कंडीशंस यहाँ पे दी हुई है जो कि कैंडिडेट इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करके रीड आउट कर सकता है। लास्ट में इंपॉर्टेंट डेट्स दी हुई है तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो स्टार्टिंग डेट है वो चार नवंबर दो हज़ार तेईस है, जो क्लोजिंग डेट है वो पच्चीस ग्यारह दो हज़ार तेईस रखी गई है। अब tentative date for downloading admit card call call letter from SAIL website for computer based examination, तो वो अलग से आपको कम्युनिकेट कर दिया जाएगा। तो टेंटेटिव डेट और रिटर्न है टेस्ट की वो भी आपको सेपरेटली कम्युनिकेट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इसकी इंपॉर्टेंट अपडेट्स मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इसकी Official website पर जा सकते हो, उसको चेकआउट कर सकते हो। जिन कैंडिडेट्स के पास में जो निर्धारित योग्यता है वो इसमें अपना एप्लीकेशन फॉर्म है फिलअप कर सकता है। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर करना, कोई क्वेरी हो कमेंट करके बताना। धन्यवाद दोस्तों।